Hey guys, welcome back to my YouTube channel MonikaStyle में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक पोनी बना ली है और उसके बाद आप देख सकते हो ये मेरे पास एक स्पंज का टुकड़ा है। तो इसको मैंने डबल करके इस तरह से अपनी पोनी के ऊपर रखा है और साइड से इसमें मैंने you pins लगा करके जो टुकड़ा है स्पंज का उसको मैंने यहाँ पे टाइट कर लिया है। तो स्पंज है और बहुत ही ज़्यादा पुराना भी है, इसलिए इसमें अच्छे से पिंस लगाने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, बट मैंने इसको कर लिया है। तो आपके पास अगर इस तरह का स्पंज का टुकड़ा है तो आप बना सकते हो, वरना इसके जगह आप कुछ और भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद देखिए जो पोनी का हेयर है उसको इस तरह से मैंने टू पार्ट में किया है। ऊपर वाला पार्ट थोड़ा कम लेना है और नीचे बालों को ज़्यादा छोड़ना है। उसके बाद इस तरह से बालों को अच्छे से ऊपर फैला लेंगे जो स्पंज रखा हुआ है उसके ऊपर, और फिर एक पतला रबर बैंड मैंने लिया है और थोड़ी दूरी छोड़ते हुए बालों की इस तरह से एक यहाँ पे पतला रबर बैंड मैंने लगा दिया है। तो इस तरह से लगा लेने के बाद जो रबर बैंड के आगे का हिस्सा है वो पूरा थंब की हेल्प से इस तरह से फोल्ड कर लेना है और फोल्ड करके पूरे हेयर को इस तरह से जो स्पंज रखा हुआ है उसके ऊपर इस तरह से करके फैला लेना है। और देखिए इस तरह से करके रख लिया है। अब इसमें हम साइड से और आगे की साइड से और दोनों साइड से यहाँ पे you pins लगा करके बालों को टाइट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप you pin की जगह बॉबी पिन का भी यूज़ कर सकते हो। और इस तरह से थोड़ा सा बालों को फैला के एडजस्ट कर लेना है। अगर अच्छे से मैनेज नहीं हुआ है तो इस तरह से हल्के हाथों से इस पर आप कोम कर सकते हो, जिससे बाल बहुत ही अच्छे से यहाँ पे मैनेज हो जाएगा। देख सकते हो आप कितना क्लीन एकदम हो गया है। तो इस तरह से कर लेने के बाद अब देखिए जो नीचे हेयर बचा है उसमें से एक छोटा सा सेशन लेना है बालों का, और इस तरह से मैंने लिया है और एकदम बन के बराबर से और थोड़ा सा नीचे से अंदर की साइड से रखेंगे, मतलब बाहर के साइड को रखना है, ज़्यादा अंदर नहीं करना है। उसके बाद साइड से इसमें you pin नहीं लगानी है, यहाँ पे आपको बॉबी पिन लगानी है क्योंकि ये you pin से नहीं रुकेगा। तो यहाँ पे मैंने दो बॉबी पिन्स लगाई है जिससे कि ये किनारी इसकी जो हेयर की है अच्छे से टाइट हो जाए। उसके बाद क्या करना है, सिंपली जो हेयर अभी हमने पिन से टाइट किया है उसको यहाँ पे हम थ्री पार्ट में डिवाइड कर लेंगे और डिवाइड करके सिंपली इसकी हम यहाँ पे एक ब्रेड बनाएंगे। तो ब्रेड बनाते टाइम इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा हेयर्स का सेशन जो नीचे हेयर छोड़ के रखा हुआ है उसमें से इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा हेयर लेते जाना है। और जो हम ऊपर चोटी डाल रहे हैं, ब्रेड बना रहे हैं, तो उसमें चोटी को गूंथते टाइम एक एक सेशन बालों का ऐड करते जाना है। तो इस तरह से देखिए मैंने अभी पहला सेशन लिया है और उसको मैं अपनी चोटी के साथ में ही गूंथ ले रही हूँ इस तरह से करके। तो एक बार इसको हम पूरा जब गूंथ लेंगे उसके बाद जब हम दूसरे चोटी डालेंगे, मतलब इसी को जब हम सेकंड टाइम गूंथेंगे तो फिर हम इसमें से फिर से एक छोटा सा बालों का सेशन ले लेंगे। तो बस इसी तरह से करके छोटा छोटा सा एकदम बालों का सेशन लेते जाना है। कितना हेयर का सेशन छोटा मतलब कि कम लेना है वो अपने मतलब आपके हेयर्स के ऊपर डिपेंड करता है कि उसकी थिकनेस के ऊपर कि आपका हेयर कितना थिन है या थिक है तो उसी हिसाब से आप एकदम छोटा छोटा सा सेशन लो, क्योंकि इससे आपको जो ऊपर पूरा बन बना हुआ है तो उसको पूरा कवर करना है। तो इस तरह से करके बस आपको अपने हेयर के अकॉर्डिंग लेते जाना है और इस तरह से करके ऊपर जो चोटी हम डाल रहे हैं तो उसको एकदम सीधा नहीं रखना है कि आप आगे की साइड को हाथ कर लो, अपने बन के ऊपर से इसको बन के साइड घुमाते हुए जाना है, जिससे कि चोटी बहुत आगे लंबी ना बने कि आगे से उसका लुक ख़राब दिखाई दे। तो यानी कि जिस तरह से आपका बन आगे से राउंड है, वैसे आपको अपनी चोटी भी राउंड ही रखते जाना है और उसी में आपको हेयर का सेशन ऐड करते जाना है। तो बहुत टफ नहीं है, देखने में भले आपको टफ लग रहा हो, लेकिन जब आप बनाओगे तो ये बहुत ही सिंपल है। और मैं भी आप देख सकते हो कि सेल्फ बना रही हूँ, यहाँ पे कोई भी नहीं है मेरी हेल्प करने वाला। तो अगर मैं कर सकती हूँ तो आप भी कर सकते हो। इसका मतलब कि ये इजी हेयर स्टाइल है, क्योंकि जब अपने हाथ से बन रही है तो इजी ही हेयर स्टाइल है। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये हेयर स्टाइल आपसे कैसा बना और कितना समय लगा आपको बनाने में और ये आपको कैसा लगा। तो I hope कि आप ज़रूर ट्राई करोगे इसको। ट्राई करना तो ज़रूर से ज़रूर मुझे कमेंट में रिप्लाई देना। तो इस तरह से करके मैंने देखिए एकदम लास्ट तक का हेयर का सेशन ले लिया है, नीचे कोई हेयर नहीं बचा है। और उसके बाद जो हेयर एक्स्ट्रा हाथ में है तो उसके हम सिंपली एक ब्रेड बना लेंगे एकदम लास्ट तक। तो इस तरह से करके एकदम लास्ट तक बना लेंगे। और इस तरह से देखिए ऊपर का हेयर अच्छे से यहाँ पे मैनेज हो चुका है। और लास्ट में मैंने यहाँ पे ब्रेड पूरी करने के बाद रबर बैंड लगा लिया है। तो देख सकते हो आप ऊपर से इसका लुक इस तरह से आया है। ब्रेड एकदम जो ऊपर बन है उसके एकदम पास से आई है। और जो एक्स्ट्रा चोटी है क्या करेंगे उसको सिंपली हम यहाँ पे अपने हाथ में इस तरह से करके लपेट लेंगे फिंगर की हेल्प से। और जो अभी हमने हेयर को ऊपर के साइड डाला था तो उसी के अंदर, उसके अंदर नहीं हो पाता है अगर, तो जो पहले से आपने यहाँ पे बन बनाया हुआ है उसके अंदर ये चोटी को इंसर्ट कर देना है और यू पिन या बॉबी पिन लगा के इसको अच्छे से टाइट कर लेना है। तो इस तरह से हमारा बन बन के हो गया है रेडी। और अगर आगे से हल्का फुल्का आपको लूज़ लग रही है ब्रेड तो आप इस तरह से आगे से भी इसमें यू पिन्स लगा करके अच्छे से टाइट कर सकते हो। तो इस तरह से देखिए मेरा बन बन गया है और बहुत ही मुझे अच्छा लग रहा है। ये शादी पार्टी वगैरह के लिए ये बहुत ही अच्छा है। और इसको थोड़ा सा मैंने डेकोरेट किया है, तो मैंने सिर्फ यहाँ पे जो ब्रेड आगे से आई है उसमें मैंने बीड्स लगाए हैं। आप इसको अपने चॉइस के अकॉर्डिंग भी डेकोरेट कर सकते हो। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, हेयर स्टाइल पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलेंगे आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.